नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका PCS Sarathi में और आप हैं मेरे साथ। मेरा नाम है सुमित। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, क्योंकि हम हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर मेरे साथ आप सब पढ़ते हैं और संडे को हम लेते हैं एक मैराथन सेशन जिसमें हम सभी स्टेट्स में जितने भी राज्य हैं उनकी प्रशासनिक सेवाएं यानी कि सिविल सर्विसेज में जितने भी उनके PYQs प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो आए हुए हैं हम उनको मैराथन की फॉर्म में यहाँ पर करते हैं रात को आठ बजे। ठीक है, कब? संडे को रात को आठ बजे हमारी रहती है मैराथन, तो याद रखेंगे संडे को रात को आठ बजे हमारी रहती है मैराथन। ठीक है दोस्तों, हमारी रहती है मैराथन। और इसके अलावा हम MCQ through NCERT through MCQ एक सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं जिसके अंदर आप देखेंगे कि आपकी जो एनसीईआरटी है उसकी थियोरी और बाकी जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं <coughs> वो सब हम कवर करेंगे। किसके थ्रू? एमसीक्यू के थ्रू। ठीक है दोस्तों, तो सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है, सभी लोगों को बहुत बहुत गुड आफ्टरनून। ठीक है दोस्तों, श्याम जी, प्रतीक्षा सलुंखे जी, मिथिलेश प्रजापति जी, तरुण सिंह जी और पूजा त्यागी जी, सभी को बहुत बहुत गुड आफ्टरनून। चलिए दोस्तों, बिल्कुल हिस्ट्री हिस्ट्री जी, सभी को बहुत बहुत गुड आफ्टरनून। ठीक है, तो सभी लोग सेशन से जुड़ेंगे और सेशन सही टाइम पर शुरू हुआ है इसलिए सेशन को शेयर करेंगे। आज का सेशन बहुत लंबा नहीं है क्योंकि हिस्ट्री की एक बहुत छोटी सी डायनेस्टी को हम पढ़ेंगे। बहुत छोटी भी नहीं है लेकिन इतनी है कि हम उसको यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन इतनी ज़्यादा भी नहीं कि उसके अंदर हम यहाँ पर लगभग एक या दो लेक्चर निकाल दें। ठीक है, हम मौर्यन साम्राज्य पढ़ चुके हैं और मौर्यन साम्राज्य के बाद अब जो फेज़ आएगा दोस्तों, मौर्यन साम्राज्य के बाद जो अब जो फेज़ आएगा उसमें आप देखेंगे कि कई सारी डायनेस्टीज़ आपको मिलेंगी। ठीक है दोस्तों, कई सारी डायनेस्टीज़ यानी कि कई सारे साम्राज्य आपको मिलेंगे। आपको ऐसा नहीं होगा कि कोई एक बहुत बड़ा विशाल साम्राज्य पूरे भारत पर राज कर रहा हो। जैसे मौर्यन समय में हमने देखा कि राजा अशोक और चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में, उसके अलावा और भी जो शासक थे उनके शासनकाल में, मौर्यन काल में खासकर हमने देखा कि किस तरह से पूरे भारत पर लगभग आप देखेंगे कि एक ही साम्राज्य का शासन था। तो उससे हम क्या करते हैं, इतिहास के उस काल को हम उस साम्राज्य के नाम से पढ़ते हैं। लेकिन अब जो पोस्ट मौर्यन फेज है इसके अंदर आप देखेंगे कि वैसा कोई भी बहुत बड़ा साम्राज्य आपको नहीं देखने को मिलेगा और यहाँ पर कई सारे साम्राज्य आपको देखने को मिलेंगे। 200 से 300 साल का जो ये गैप होगा, ठीक है दोस्तों, 200 से 300 साल का ये लगभग जो एक टाइम पीरियड होगा, इसमें आप देखेंगे कई सारे साम्राज्य आए, कई सारे साम्राज्य फैले, फिर सिकुड़े और उसके अलावा कई सारे फॉरेन इन्वेजन्स भी हुए, कई सारे इन्वेजन्स भी भारत में हुए। ठीक है दोस्तों, कई सारे इन्वेजन्स भारत में हुए। अभी तक जो ग्रीक लोग आप देखेंगे, जो ग्रीक लोग मौर्यन काल में, मौर्यन काल में जो ग्रीक लोग भारत के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पर बाहर बैठे हुए थे, जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में अफगानिस्तान के क्षेत्र में बैठे हुए थे, अफगानिस्तान के क्षेत्र में बैठे हुए थे, ठीक है। अब देखेंगे कि जो ग्रीक लोग जो मौर्यन जो अलेक्जेंडर के साथ आए थे वो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पर बैठ गए थे, भारत में अंदर नहीं घुस पाए थे। लेकिन अब आप देखेंगे कि किस तरह से मौर्यन साम्राज्य के बाद का जो फेज़ है, जो काल है, उसमें ग्रीक लोग भी, जो ग्रीक लोग जो यहाँ नॉर्थ वेस्ट में बैठे हुए थे, अब ये भी भारत के अंदर इन्वेजन करेंगे और देखेंगे कि किस प्रकार जो इंडो ग्रीक्स, जो इंडो ग्रीक्स कहलाए बाद में, जो ग्रीक्स थे वो बाद में भारत में आए, भारत में मिले जुले और यहाँ पर इंडो ग्रीक्स कहलाए। तो आप देखेंगे कि किस तरह से वो पहले ऐसे आ, पहले ऐसे इन्वेडर बनते हैं इस पीरियड के, इस पीरियड के पहले ऐसे इन्वेडर बनते हैं जो भारत के अंदर इन नदियों को क्रॉस करके सीमा के अंदर दाखिल होते हैं, ठीक है दोस्तों। वरना इससे पहले आप देखेंगे कि ईरानियन जो किंग साइरस थे, ईरानियन किंग साइरस जो थे वो पहले, ठीक है, वो पहले ऐसे शासक थे जिन्होंने इंडियन उप सब सब कॉन्टिनेंट यानी कि भारतीय उपमहाद्वीप को इन्वेड किया था। लेकिन वो यहाँ पर आप देखेंगे जो ये नदियाँ हैं, ठीक है, जैसे सिंधु नदी हो गई, पंजाब क्षेत्र की जो नदियाँ हैं, इसको क्रॉस करके अंदर नहीं आए थे, वो बाहर के क्षेत्र में बैठे हुए थे यहाँ पर। लेकिन अफगानिस्तान के क्षेत्र में अब देखेंगे कि जो साम्राज्य ईरान के बाद फिर ग्रीक आए अफगानिस्तान के क्षेत्र में, और अब देखेंगे इस काल में कि ये सभी लोग बाद बाद में अफगानिस्तान के क्षेत्र को छोड़कर इंडिया में और पूर्व की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर पढ़ेंगे जितने भी यहाँ पर हम देखेंगे दोस्तों, हम देखेंगे यहाँ पर कि जितने भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर साम्राज्य रहे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। छोटे छोटे साम्राज्य ज़रूर थे लेकिन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट थे और इन्होंने इंडिया की जो हिस्ट्री है, जो कल्चर है, उसको काफ़ी प्रभावित करा। जो ये इन्वेजन्स हुए थे, ठीक है, ये जो इन्वेजन्स हुए थे, आप देखेंगे कि ये ईरानियन ईरानियन और सेंट्रल एशियन इन्वेजन्स आपको देखने को मिलेंगे। तो भारत की जो संस्कृति है, जो कल्चर है, उसमें आपको देखने को मिलेगा कि किस प्रकार से यहाँ पर बदलाव आता है। इन सभी इन्वेडर्स का, इन इन्वेजन्स के कारण भारत की संस्कृति में क्या-क्या बदलाव आता है, वो भी आगे चलकर पढ़ेंगे, ठीक है। तो फिलहाल मैंने आपको यहाँ पर एक आइडिया दिया, ठीक है दोस्तों, फिलहाल मैंने आपको यहाँ पर आइडिया दिया कि इन चैप्टर्स में अब इस समय पोस्ट मौर्यन फेज में हम क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। पोस्ट मौर्यन फेज के बाद हम जाएंगे गुप्ता काल में, क्योंकि गुप्ता काल एक बड़ा साम्राज्य था तो हम उसको गुप्ता काल के नाम से पढ़ेंगे। तो फिलहाल शुरू करते हैं यहाँ पर, और जैसा कि हम यहाँ पर सबसे पहले क्लास की शुरुआत में एक शॉर्ट क्विज लेते हैं जो कि हमारी क्लास की अब एक परंपरा बन चुकी है। तो यहाँ पर शुरू करते हैं दोस्तों। सभी लोगों को गुड आफ्टरनून। सेशन को शेयर करेंगे और लाइक भी साथ-साथ करते चलेंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों।
ओवरव्यू ले लिया है, अब आ जाते हैं अपने क्विज पर <clears throat> और अपने काम पर। जो हमारा काम है अब उसको करते हैं और क्विज यहाँ पर लगाते हैं। तो बताएंगे, बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रश्न है। बताएंगे कि एंशिएंट इंस्क्रिप्शंस में पियादासी नाम से किसको जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, एंशिएंट इंस्क्रिप्शंस में पियादासी के नाम से किसको संबोधित किया गया है, बताएंगे यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, चलिए कोई कोई समस्या नहीं है मधीर कुमार जी, अगर आप लाइव सेशन नहीं ले पाते हैं तो आप लाइव सेशन को शेयर ज़रूर कर सकते हैं, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आप लाइव नहीं देख पा सकते हैं तो आप बाद में इसको यूट्यूब पर दोबारा देख सकते हैं अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से। तो बताएंगे कौन किसको जाना जाता है इतिहास में पियादसी के नाम से। तो बहुत ही सिंपल इसका जवाब है सम्राट अशोक, और इसमें ज़्यादा डिस्कस करने लायक कुछ है नहीं, क्योंकि आप सभी जानते हैं <coughs> आप सभी जानते हैं पियादसी के नाम से सम्राट अशोक को जाना जाता था। देवम पियम के नाम से भी जाना जाता था, देवा पियम, देवा पियम के नाम से भी इनको जाना जाता था। ठीक है, क्यों? क्योंकि इसका मतलब है कि देवताओं का प्रिय। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न है, बहुत ही सिंपल, बताएंगे कनगनहल्ली जो पोर्ट्रेट है, ठीक है, कनगनहल्ली में एक मूर्ति मिली है, एक फोटो जैसी मूर्ति मिली है, पोर्ट्रेट टाइप की, पोर्ट्रेट जैसी देखने में लगती है। कर्नाटका में ये जगह है, मैं आपको बता दूं, कनगनहल्ली कर्नाटका की एक जगह है। यहाँ पर एक पोर्ट्रेट जैसी मूर्ति मिली है, वो किस शासक या किसके चित्र से संबंधित है। ठीक है, उसमें आपको किस शासक का या किस इतिहास की महान हस्ती का आपको उसमें चित्र जो है देखने को मिलेगा। ठीक है, बताएंगे। चलिए ठीक है दोस्तों, तो बताएंगे बताएंगे बहुत ही सिंपल प्रश्न है, कनगनहल्ली में आपको किस राजा का चित्र जो है देखने को मिलता है एक पोर्ट्रेट वाली मूर्ति की शक्ल में। ठीक है, चलिए बताएंगे। यहाँ पर बहुत ही सिंपल ये प्रश्न है दोस्तों, और इसका जवाब भी बहुत ही सिंपल है, सभी लोग जानते हैं, बिल्कुल किंग अशोका से ही जुड़ा हुआ ये प्रश्न है। और आप देखेंगे कि जो सम्राट अशोका थे उनसे जुड़ा हुआ ये एक मात्र ऐसा चित्र है जो आपको देखने को मिलता है, वरना आप देखेंगे सम्राट अशोक के सिर्फ आपको इंस्क्रिप्शन ही मिलते हैं, लिखित में आपको उनकी जानकारियां मिलती है, आपको उनके शिलालेख ही मिलते हैं, उनके द्वारा बनाए गए पिलर्स मिलते हैं, उनके द्वारा बनाए गए आपको स्तूप मिलते हैं। लेकिन जहां पर किंग अशोका, सम्राट अशोक एक चित्र के रूप में, फोटो के रूप में मौजूद हैं, वो एक ही मात्र ऐसी जगह है और वो है कनगनहल्ली का पोर्ट्रेट। तो इसको याद रखेंगे, कभी भी ये सिंपल फैक्चुअल क्वेश्चन में, वन लाइनर में एक बार बिना विदाउट स्टेटमेंट जो क्वेश्चंस हैं उनमें आ सकता है। उसके अलावा स्टेटमेंट में भी बना के पूछ सकता है कि सम्राट अशोक जो है।
वो ऐस, पहले ऐसे राजा थे जो इंस्क्रिप्शन के माध्यम से अपनी प्रजा से संवाद या कम्युनिकेट करते थे। दूसरी स्टेटमेंट बना देगा कि सम्राट अशोक का कोई भी कोई भी एक एक भी कोई भी मूर्ति, स्कल्पचर या पोर्ट्रेट मौजूद नहीं है। ठीक है दोस्तों, सम्राट अशोक के सिर्फ और सिर्फ इंस्क्रिप्शन के माध्यम से ही हम उनके बारे में जानते हैं, उनका कोई भी एग्जिस्टिंग पोर्ट्रेट या चित्र नहीं है, तो वो फिर स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखेंगे, कंफ्यूज करने के लिए पूछ सकता है, बहुत ही हम इसको कम पढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए इंस्क्रिप्शन ऑफ प्रयाग प्रशस्ति जो है, ठीक है, प्रयाग प्रशस्ति का जो इंस्क्रिप्शन है दोस्तों वो कौन से गुप्ता शासक के बारे में है? ठीक है, बताएंगे प्रयाग प्रशस्ति का जो इंस्क्रिप्शन है वो कौन से गुप्ता शासक से संबंधित है। ठीक है, the inscription the inscription of Prayag Prashasti is related to which Gupta king? बताएंगे यहाँ पर, बहुत ही सिंपल इसका जवाब है दोस्तों। चलिए बताएंगे, जल्दी से इसका जवाब दी दीजिए ताकि क्विज में हम आगे बढ़ें और सेशन को नॉर्मली हम जैसे शुरू करते हैं फिर उसको शुरू करेंगे। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। तो इसका सही जवाब जो है वो है दोस्तों समुद्रगुप्त। ठीक है, समुद्रगुप्त इसका सही जवाब है। और क्योंकि आप सब लोग जानते हैं प्रयाग प्रशस्ति कुछ नहीं है, ये एक तरह से आप देखेंगे ये अशोकन पिलर है, ये अशोकन पिलर ही है <clears throat> जिस पर आपको बाद में समुद्रगुप्त के, ठीक है, समुद्रगुप्त जो कि गुप्त गुप्ता शासक थे, इसके इन इनके इंस्क्रिप्शन मिलते हैं। इसके बाद आपको मुगल शासक जहांगीर से जुड़े हुए भी इंस्क्रिप्शन आपको यहाँ पर मिलेंगे और जो कि इलाहाबाद में है, इसीलिए इसको प्रयाग प्रशस्ति के नाम से जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए, Who was the leader of Digambar sect of Jainism, यानी कि जैन धर्म के दिगंबर संप्रदाय के नेता कौन थे? जैन धर्म के दिगंबर जो संप्रदाय है, जैन धर्म के दो संप्रदाय हैं हम सब जानते हैं। ठीक है, जैसे एक है दिगंबर, एक है दिगंबर और एक है श्वेतांबर। एक है दिगंबर, एक है श्वेतांबर। तो ये आपसे पूछ रहा है कि दिगंबर जो सेक्ट था, दिगंबर जो सेक्ट था, इसके लीडर कौन थे? दिगंबर सेक्ट के लीडर कौन थे? ठीक है दोस्तों, बताएंगे दिगंबर सेक्ट के लीडर कौन थे। बहुत ही सिंपल है, बिल्कुल सबका सही जवाब है। इसके जो लीडर थे वो थे भद्रबाहु। ठीक है, और श्वेतांबर के कौन थे? श्वेतांबर के कौन थे बताएंगे जल्दी से, जल्दी से बताएंगे। श्वेतांबर सेक्ट के लीडर कौन थे? श्वेतांबर सेक्ट के लीडर कौन थे? बिल्कुल सही है, भद्रबाहु जो थे वो दिगंबर सेक्ट के लीडर थे और श्वेतांबर सेक्ट के लीडर कौन थे? जल्दी से बताएंगे कमेंट बॉक्स में। ठीक है दोस्तों, जल्दी जल्दी से बताएंगे श्वेतांबर सेक्ट के जो लीडर थे।
वो थे स्थूलबाहु, स्थूलबाहु, ठीक है। श्वेतांबर सेक्ट के जो लीडर थे वो थे स्थूलबाहु, जिनको कहीं कहीं पर आपको दिखेगा कि स्थूलभद्र भी लिखा है, लेकिन क्योंकि एनसीईआरटी में आपको स्थूलबाहु दिखेगा तो इसलिए हम स्थूलबाहु यहाँ पर इनको लेकर चलेंगे, ठीक है। ये श्वेतांबर सेक्ट के थे, ठीक है। चलिए <clears throat> और जो स्थूलबाहु थे इन्होंने ही जो पहली जैन काउंसिल थी, पहली जैन काउंसिल थी उसको प्रिजाइड भी किया था, ठीक है दोस्तों। फर्स्ट जो जैन काउंसिल थी उसको प्रिजाइड भी इन्होंने ही किया था, ठीक है दोस्तों। चलिए, और दूसरी जैन काउंसिल को जो कि वल्लभी में हुई थी उसको प्रिजाइड करा था धेरी दिगंज ने। किसने? धेरी दिगंज ने। चलिए, स्थूलबाहु स्थूलभद्र दोनों ही सही हैं, किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, लेकिन एनसीईआरटी में आपको स्थूलबाहु देखने को मिलेगा। चलिए, who is also known as the Adinath, hundred percent सबके सही जवाब आना चाहिए, इसमें किसी को भी कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। आदिनाथ के नाम से और किन को जाना जाता है, ठीक है दोस्तों, बताएंगे भाई आदिनाथ के नाम से और किन को जाना जाता है, who is also known as Adinath. ठीक है दोस्तों, पानी पी पी के काम चलाना पड़ रहा है, ठीक है दोस्तों, क्योंकि गला काफ़ी ज़ुकाम की वजह से ठीक नहीं है, इसलिए थोड़ा सा आराम से बोलेंगे और आराम से बोलते हुए ही पूरे सेशन को कवर करेंगे। आज जोश आवाज़ में नहीं उतना दिखेगा, लेकिन फिर भी सेशन पूरा हम सही से लेंगे, जितनी बात इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं सबको कवर करते चलेंगे, ठीक है। ऋषभ देव जो थे दोस्तों, ऋषभ देव जो थे पहले जैन तीर्थंकर थे, पहले जैन तीर्थंकर थे, पहले जैन तीर्थंकर थे और इन्हीं को आदिनाथ के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है दोस्तों। पहले जैन तीर्थंकर थे, ठीक है, पहले जैन तीर्थंकर थे और इन्हीं को आदिना आदिनाथ के नाम से ही जाना जाता है। शुरू करते हैं सेशन को, और मौर्यन फेज़ के बाद हम पहुंच चुके हैं पोस्ट मौर्यन फेज़ में, ठीक है दोस्तों। पोस्ट मौर्यन फेज़ में हम पहुंच चुके हैं और ये जो पीरियड है पोस्ट मौर्यन फेज़ का, आप देखेंगे ये 200 से 300 एडी, लगभग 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 500 साल की ये बात करता है, लगभग 500 साल की ये बात करता है, ठीक है, लगभग 500 साल की ये बात करता है, क्योंकि 300 एडी के बाद आप देखेंगे गुप्ता काल शुरू हो जाता है, ठीक है। 300 एडी के बाद आप देखेंगे कि गुप्ता काल की शुरुआत हो जाती है, तो उससे पहले का जो काल है यानी कि मौर्यन मौर्यन और गुप्ता के काल के बीच का <clears throat> जो कालखंड है, इन दोनों के साम्राज्य के बीच का जो कालखंड है, जो टाइम पीरियड है, उसको हम बोलते हैं पोस्ट मौर्यन, ठीक है दोस्तों। उसको हम बोलते हैं क्या? उसको हम कहते हैं पोस्ट मौर्यन, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, इसको हम कहते हैं पोस्ट मौर्यन और इस पोस्ट मौर्यन फेज़ को हम पढ़ते हैं इस टाइम पीरियड यानी कि इस कालखंड में। और यहाँ पर कई सारे, जैसे मैंने बताया, आपको अलग अलग साम्राज्य देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट चीज़ हुई कि भारत के नक्शे पर कुछ राजनीतिक बदलाव हुए <clears throat> और वो ये कि जो पावर सेंटर मगध हुआ करता था, मगध जो कभी पावर सेंटर हुआ करता था, वो शिफ्ट होके यहाँ पर अब पावर सेंटर इस वेस्टर्न रीजन में आने आने लग गया। आप देखेंगे अलग अलग समय पर अलग अलग जो साम्राज्य थे उनकी राजधानियाँ अलग अलग रही थी, जिसमें एक थे पंजाब का सियालकोट भी एक राजधानी रही थी। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आप देखेंगे कि वेस्टर्न साइड में पावर का शिफ्ट हुआ, तो पॉलिटिकल यानी राजनीतिक बदलाव जो था भारत के नक्शे पर वो आपको यहाँ पर दिखेगा। तो अगर ये राजनीतिक था, भारत के नक्शे पर दिख रहा है, तो हम इसको जियो पॉलिटिकल चेंज भी कह सकते हैं उस समय का। ठीक है दोस्तों, उस समय का जियो पॉलिटिकल चेंज भी हम इसको कह सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर कई सारे हम देखेंगे इन्वेजन हुए, ठीक है, आक्रमणों की श्रृंखला हमें देखने को मिलती है, ठीक है, और कई सारे किंगडम्स देखने को मिलते हैं, जैसा ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। <clears throat> फिर इसमें क्या हुआ, इसके अंदर आपको जो सिटीज़ थी, शहर थे, उनका एक्सपेंशन होता हुआ वैसे ही दिखेगा। ठीक है, सिटीज़ और नगर जो थे उनका एक्सपेंशन, शहरीकरण जो था वो बढ़ता ही जा रहा था। यहाँ पर भी शहरीकरण ऐसा नहीं था कि इसमें आ, कुछ घटाव देखने को मिला, ये वैसे ही बढ़ता रहा था। और यहाँ पर इंटरमिंगलिंग ऑफ इन्फ्लुएंस यानी कि अलग अलग साम्राज्य आए, बहुत सारे रीजनल किंगडम्स थे। तो अब जाहिर सी बात है जब अलग अलग किंगडम होंगे और बाहर से भी इन्वेजन्स हो रहे हैं तो अब क्या होगा, तो कल्चर्स का और काफ़ी चीज़ों का यहाँ पर संगम होगा और यहाँ पर उनका कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगा। और इसकी शुरुआत जो होती है इस काल की, वो शुरुआत होती है जो मौर्यन, आखिरी जो मौर्यन शासक थे बृहद्रथ, आखिरी जो मौर्यन शासक थे बृहद्रथ, उन्हीं के मिलिट्री कमांडर ने, उन्हीं के मिलिट्री कमांडर ने पुष्यमित्र शुंग जो थे, पुष्यमित्र शुंग उन्हीं के मिलिट्री कमांडर थे, उन्होंने ही उनका मर्डर कर दिया, उनका वध कर दिया। और क्योंकि हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी कि इनके जो इस मर्डर के बाद पूरे जो मौर्यन साम्राज्य था उसके अंदर भी जनता के द्वारा कुछ बहुत ज़्यादा प्रतिक्रिया जनता की नहीं दिखी। और इसका एक कारण ये था कि लास्ट जो मौर्यन रूल था <clears throat> लास्ट जो मौर्यन रूल था उसमें जो शासक थे, जो जो ऑफिशियल्स थे, यानी कि जो अधिकारी थे, अधिकारियों का अधिकारियों से जनता जो है उनके करप्शन से परेशान थी। ठीक है दोस्तों, उनके करप्शन से, उनके व्यवहार से जनता परेशान थी। इसलिए आप देखेंगे कि बृहद्रथ की मृत्यु के बाद आपको मौर्यन काल में जनता द्वारा कोई बड़ी प्रतिक्रिया नहीं दिखती है। ठीक है दोस्तों, सत्य गोमे जी गुड आफ्टरनून। ठीक है दोस्तों, चलिए तो अब देखते हैं यहाँ पर उसके बाद <clears throat> शुंग जो डायनेस्टी थी यहाँ पर 112 वर्षों तक रही, 112 वर्षों तक Sunga Dynasty रही, इसलिए हम Sunga Dynasty को थोड़ा सा यहाँ पर स्टडी करेंगे। ठीक है।
तो Sunga Dynasty जो थी इसके पहले आप देखेंगे राजा कौन थे, पुष्यमित्र शुंग, जिन्होंने बृहद्रथ यानी कि आखिरी जो मौर्य राजा थे उनकी हत्या करी और उसके बाद वो यहाँ पर राजा बने। ठीक है दोस्तों, चलिए उसके बाद इन्होंने अपने जो सीमाएं थी उसको बढ़ाया। ठीक है दोस्तों, नर्मदा और साउथ तक ये गए। ठीक है, विदिशा, अयोध्या, यहाँ तक इनका पूरा साम्राज्य था, पाटलिपुत्र। और देख सकते हैं जो Sunga Dynasty थी साउथ में भी, यानी कि ये विंध्याज हैं। ठीक है दोस्तों, जो विंध्या पर्वत श्रृंखला है, जो विंध्या पर्वत श्रृंखला है इसके इस तरफ जाएंगे दक्षिण में तो इसको हम साउथ इंडिया का साउथ जो भारत है, साउथ भारत इसको मानते हैं। ठीक है दोस्तों, यानी कि विंध्या के अगर साउथ में जाएंगे तो एक्चुअल में जब भारत का नक्शा देखते हैं तो साउथ का मतलब क्या है भाई, साउथ का मतलब कितना साउथ। ठीक है, अगर आप दिल्ली में हैं तो आपके हिसाब से तो जो यहाँ पर मध्य प्रदेश में है वो भी साउथ में है। ठीक है, लेकिन एक्चुअल में इंडिया को साउथ इंडिया जो कहते हैं वो इस विंध्या पर्वत श्रृंखला जो है इसके नीचे के हिस्से को साउथ कहते हैं और इससे ऊपर के हिस्से को नॉर्थ यानी कि उत्तरी भारत कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए ठीक है दोस्तों, गुड आफ्टरनून सभी को। सेशन के बीच में जो भी लोग जुड़े हैं सेशन को देखेंगे और यहाँ पर सेशन को शेयर भी करेंगे, लाइक करेंगे और सेशन के साथ बने रहेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए तो हमने देखा कि नॉर्थ और साउथ इंडिया कहाँ से जाना जाता है और Sunga Dynasty का हमने देखा कि क्या टेरिटोरियल एक्सपेंस यानी कि भौगोलिक विस्तार इनका कितना था। ठीक है, चलिए और कुछ इंपॉर्टेंट जितनी भी एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातें हैं Sunga Dynasty की, सिर्फ उन्हीं को यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। क्यों? क्योंकि आप देखिए कि मौर्यन साम्राज्य इतना बड़ा था, उसके बारे में हमने डिटेल में बहुत सारी चीज़ें पढ़ी थी, लेकिन जो Sunga Dynasty है वो भी मौर्यन साम्राज्य के बाद आई, वो उतनी ज़्यादा बड़ी नहीं थी, उतनी विस्तृत नहीं थी जितनी मौर्यन साम्राज्य था, लेकिन फिर भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो डायरेक्ट पेपर में आते हैं, तो ज़्यादा डिटेल में जाने के बजाय हम यहाँ पर इंपॉर्टेंट बातें जितनी भी हैं उन सबको पढ़ लेंगे। कालिदास जो थे, कालिदास आप जानते हैं एक महान जो लेखक थे भारत के, उन्होंने पहला जो अपना नाटक लिखा था, उनका पहला नाटक था मालविका अग्निमित्रम। ठीक है दोस्तों, कालिदास द्वारा रचित पहला एक नाटक था मालविका अग्निमित्रम। वो दरअसल एक Sunga Dynasty के ही एक राजा थे अग्निमित्र, उनकी प्रेम कहानी के ऊपर लिखा गया वो नाटक है। ठीक है दोस्तों, तो पहला जो नाटक कालिदास ने अपना लिखा था वो Sunga Dynasty के राजा अग्निमित्र की प्रेम कहानी को दर्शाता है। और वो क्या कहानी थी दोस्तों? वो कहानी दरअसल ऐसे थी कि जो अग्निमित्र थे, अग्निमित्र थे ये इनका युद्ध होता है किससे? यज्ञ सेना से। यज्ञ सेना कौन थे? ये विदर्भ के राजा थे। ठीक है दोस्तों, यज्ञ सेना जो थे ये विदर्भ के राजा थे और इनके जो इनके इनका जो चचेरा भाई या फिर इन, इनका रिलेशन में एक भाई था, ठीक है, सगा भाई नहीं था, तो वो क्या करता था, उन उससे उनका इससे कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था। और जो अग्निमित्र थे, अग्निमित्र से अग्निमित्र की दोस्ती हो गई किसके, यज्ञसेना के उस भाई से। और फिर बात हुई कि आक्रमण होगा अब किसके ऊपर, यज्ञसेना पर। तो यहाँ पर जो इनके भाई थे जिसकी मदद अग्निमित्र के जो अलाई जो अलाई बने थे, अग्निमित्र के जो अलाई बने थे, इनकी इनकी बहन, एक बार कंफर्म करिएगा, इनकी बहन या फिर इनकी पुत्री जो थी वो थी मालविका। अब ये सेफ तरीके से अपना भेष बदलकर ताकि एक सेफ जगह पर पहुंच जाए, सेफ स्थान पर पहुंच जाए, एक सेफ जगह पर पहुंचने के लिए वो अपना भेष बदलकर कहां पर रहने लगती है, वो अग्निमित्र के दरबार में जाकर रहने लगती है। और अग्निमित्र की जो रानी होती है, अग्निमित्र की जो रानी होती है उनकी काफ़ी एक खास जो दासी होती है वो बन जाती है। ठीक है दोस्तों, अग्निमित्र की जो रानी होती है, अग्निमित्र की जो वाइफ होती है, उनकी खास दासी बन जाती हैं। और उसके बाद आप देखेंगे कि उनकी जो वाइफ होती है वो बचा के रखती है कि किसी तरह से जो मेरी दासी है इस पर अग्निमित्र की नज़र ना पड़ जाए। लेकिन एक दिन अग्निमित्र कैसे भी करके मालविका का चित्र देख लेते हैं और वो उस चित्र की वजह से ही मालविका को पसंद करने लगते हैं। और फिर वहाँ से इन्हीं सारी चीज़ों पर आधारित है ये मालविका अग्निमित्रम। तो मैंने आपको स्टोरी शॉर्ट में इसीलिए बताई दोस्तों ताकि आपको याद रहे, क्योंकि हमें कुछ जब मिल जाता है याद रखने के लिए तो हमें उस चीज़ को याद रखने में थोड़ी आसानी हो जाती है। तो मालविका अग्निमित्रम नाम से ही आपको पता चलना चाहिए कि मालविका और अग्निमित्र के बारे में, दो लोगों के बारे में ये कहानी है। ठीक है, और इसको काफ़ी ज़्यादा एक फेमस ये प्ले जो माना जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए, काफ़ी ज़्यादा ये फेमस एक प्ले माना जाता है। और यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो होती है कि जो पुष्यमित्र शुंग थे, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट जो चीज़ होती है, उन्होंने ग्रीक किंग जो थे <clears throat> इनको भी हराया था। ठीक है, ग्रीक राजा जो थे इनको भी हराया था, तो इनका नाम याद रखेंगे, डेमेट्रियस एक ग्रीक राजा थे जिनको हराया था। ठीक है, और जो पतंजलि थे, जो पतंजलि थे, ठीक है दोस्तों, जो पतंजलि थे वो भी कंटेम्प्ररी यानी कि समकालीन थे। पत, पतंजलि जो थे पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे। पतंजलि जो है पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे। ठीक है दोस्तों, पतंजलि कौन थे? पुष्यमित्र शुंग के समकालीन। और ये एक ये थे ग्रामेरियन थे। ठीक है दोस्तों, इन्होंने क्या लिखा था? इन्होंने लिखी थी महाभाष्य। ठीक है, इन्होंने लिखी थी महाभाष्य। मुझे बताएंगे, एक और ग्रामेरियन थे, एक एक और ऐसे व्यक्ति थे जो ग्रामर का व्याकरण करता थे एक और, उनका नाम था पाणिनि। ठीक है दोस्तों, उनका नाम था पाणिनि। पाणिनि ने कौन सी पुस्तक लिखी थी बताएंगे? पाणिनि ने कौन सी पुस्तक लिखी थी कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ठीक है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में बताएंगे पाणिनि ने कौन सी पुस्तक लिखी थी। ठीक है, चलिए पाणिनि ने कौन सी पुस्तक लिखी थी कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताएंगे। और दिव्यदाना पुस्तक बताती है कि पुष्यमित्र शुंग जो थे इन्होंने जो बुद्ध लोग थे उनके ऊपर काफ़ी अत्याचार किए थे। ठीक है दोस्तों, बुद्ध लोग पर काफ़ी अत्याचार किए थे। बुद्ध जो धर्म को मानने वाले अनुयायी थे उनके ऊपर पुष्यमित्र शुंग द्वारा अत्याचार किए गए थे। ठीक है दोस्तों, चलिए पुष्यमित्र शुंग द्वारा अत्याचार किए गए थे। दूसरे राजा हैं वही अग्निमित्र। ठीक है, कालिदास मालविका अग्निमित्र के जो हीरो थे वो थे अग्निमित्र, और इनके बारे में हमें ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, यही एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है। उसके अलावा एक और, ठीक है, राजा थे, इनको भगवता के नाम से, भागवत के नाम से जाना जाता है, या फिर इनका नाम आपको भागभद्र भी दिखेगा। ठीक है, भागभद्र के नाम से भी इनको जाना जाता है। ये एक शासक थे भागभद्र के नाम से जिनको जाना जाता है, जिनका उल्लेख आपको कहाँ मिलेगा? जिनका उल्लेख आपको मिलेगा, उल्लेख आपको मिलेगा बेसनगर पिलर इंस्क्रिप्शन में। ठीक है दोस्तों, बेसनगर पिलर इंस्क्रिप्शन में आपको उल्लेख मिलता है किनका? भागवत का या फिर भागभद्र का आपको बेसनगर पिलर इंस्क्रिप्शन में आपको उल्लेख मिलता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आप देखेंगे, और ये बेसनगर पिलर इंस्क्रिप्शन जो है ये किसके द्वारा बनवाया गया था? ये ग्रीक एम्बेसडर जो थे उनके द्वारा बनाया गया था। एक ग्रीक एम्बेसडर थे हेलियोडोरस, हेलियोडोरस द्वारा बनाया गया था। क्या? ग्रीक एम्बेसडर जो थे उन्होंने एक पिलर खड़ा किया था जिसको हम कहते हैं हेलियोडोरस पिलर इंस्क्रिप्शन, जिसमें आपको पता चलता है किसके बारे में, शुंग राजा भागवत या फिर भागभद्र के बारे में। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर आप देखेंगे ये भगवान विष्णु, ठीक है, भगवान विष्णु की बात करता है। ठीक है दोस्तों, भगवान विष्णु की जो गरुड़ है उसकी भी बात करता है, और इसीलिए अगर आप कहेंगे कि गरुड़ पिलर जो अगर आप देखेंगे, गरुड़ पिलर के नाम से भी किसको जाना जाता है, ठीक है, गरुड़ पिलर के नाम से भी किसको जाना जाता है, गरुड़ पिलर के नाम से भी आपको दिखेगा ये बेसनगर पिलर इंस्क्रिप्शन। ठीक है दोस्तों, बेसनगर पिलर इंस्क्रिप्शन आपको दिखेगा कहाँ पर, ये आपको बेसनगर पिलर इंस्क्रिप्शन दिखेगा किसके द्वारा, ये दिखेगा आपको हेलियोडोरस, जो कि ग्रीक एम्बेसडर थे। ठीक है, ग्रीक एम्बेसडर थे, ग्रीक राजदूत थे, और भागभद्र जो राजा है उनका उल्लेख आपको इसमें मिलता है, और जो कि कौन सी डायनेस्टी से आते थे, जो कि आते थे Sunga Dynasty से। ठीक है दोस्तों, तो आप देख सकते हैं अशोकन पिलर से ये काफ़ी अलग है। ठीक है, अशोकन पिलर की तरह नहीं है, जैसे प्लेन शाफ्ट होती थी अशोकन पिलर में, यहाँ पर आपको शाफ्ट में भी कुछ डिज़ाइन आपको यहाँ पर दिखेंगे। ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके ऊपर यहाँ पर एक प्लेटफॉर्म भी मिलेगा, जबकि अशोकन पिलर में सिंपल अशोकन पिलर सिंपल ऐसे बना होता था, उसमें प्लेटफॉर्म नहीं होता था, ठीक है। चलिए इसके बाद आप देखेंगे जो लास्ट रूलर थे किसके, Sunga Dynasty के जो लास्ट रूलर थे उनका नाम था देवभूमि, ठीक है। लास्ट जो रूलर थे Sunga Dynasty के उनका नाम था देवभूमि, नाम याद रखेंगे। पहले कौन थे? पुष्यमित्र शुंग। लास्ट कौन से थे? देवभूमि, ठीक है दोस्तों। देवभूमि जो थे वो लास्ट रूलर थे। कभी कभी सिंपल क्वेश्चन ऐसे पूछ लेता है। पाणिनि ने अष्टाध्यायी लिखी थी और वो भी एक व्याकरण करता थे, ठीक है दोस्तों। चलिए तो यहाँ पर देखेंगे देवभूमि लास्ट जो रूलर थे, और इन्होंने हम देखते हैं कि इनकी भी जिस तरह से पुष्यमित्र शुंग ने बृहद्रथ को मारा था, बृहद्रथ की हत्या करी थी, उसी तरह से आपको याद रखने में आसानी हो जाएगी कि दो ऐसे शासक थे, एक जो बृहद्रथ थे, ठीक है, जो बृहद्रथ, ठीक है, जो बृहद्रथ थे, जो बृहद बृहद्रथ थे, जो अपने अपने ही जो मिलिट्री कमांडर था उसके द्वारा मारे गए। और उसी तरह से आपको देखने को मिलेगा एक शास एक मिनिस्टर थे वासुदेव कानव, किस किसके पास वो थे? देवभूमि के दरबार में, और उन्हीं के द्वारा हत्या हुई किसकी? देवभूमि की, ठीक है। यानी दूसरे शासक थे देवभूमि जिनकी हत्या हुई उन्हीं के मिनिस्टर के द्वारा। तो एक तो शासक थे बृहद्रथ और दूसरे थे देवभूमि जिनकी हत्या हुई उन्हीं के मंत्री या उन्हीं के अधिकारियों के द्वारा। तो दो ऐसे शासक थे, याद रखेंगे, क्योंकि वो पूछ लेगा इतिहास में हो सकता है एक ही ऐसे शासक हों, तो इसको याद रखेंगे, ठीक है। देवभूमि भी ऐसे शासक थे जिनकी हत्या उन्हीं के जो अधिकारी थे उन्हीं के द्वारा की गई, ठीक है। और वासुदेव जो कानव थे, फिर यहाँ पर इन्होंने शुरुआत किसकी करी, किसकी? कानव जो शासक थे उनकी साम्राज्य था, कानव जो साम्राज्य था इसकी शुरुआत होती है। लेकिन हम यहाँ पर कानव साम्राज्य को ज़्यादा डिटेल में स्टडी इतना नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि उनके बारे में हमें ज़्यादातर कुछ भी नहीं पता है, ठीक है। ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन कानव साम्राज्य के बारे में नहीं मिलती है उनको, लेकिन इतना कहा जाता था उनको शुंग भृत्याज यानी कि शुंग सर्वेंट्स ऑफ शुंग उनको कहा जाता था। तो कभी भी पूछेगा कानव से रिलेटेड एक अगर प्रश्न बनाएगा और बोलेगा कि शुंग भृत्याज, ठीक है, शुंग भृत्याज किसको कहते थे, ठीक है, शुंग भृत्याज किसको कहते थे, तो आपको याद होना चाहिए कि शुंग भृत्याज हम जो कानव शासक थे उनको कहा जाता था, ठीक है दोस्तों। शुंग भृत्याज किसको कहते थे? जो कानव शासक थे उनको कहा जाता था। तो एक शब्द जो है इसको याद रखेंगे, ठीक है, इस शब्द को याद रखेंगे। चलिए, शुंग भृत्याज किसको कहा जाता था? कानव शासक को। देवभूमि जो थे इनकी देवभूति या देवभूमि, इनकी जो हत्या हुई थी इन्हीं के जो कानव एक अधिकारी थे उनके द्वारा हुई थी, वासुदेव कानव, और कानव साम्राज्य की शुरुआत होती है और शुंग भृत्याज इनको कहा जाता था, ठीक है। और फिर उसके बाद देखेंगे जो लास्ट कानव रूलर था लास्ट जो कानव शासक थे उनको हटाने वाले उनके शासन से कौन थे? वो सातवाहन, जो सातवाहन डायनेस्टी थी उसके एक शासक थे। और जब सातवाहन शासन को हम पढ़ेंगे डिटेल में तब यहाँ पर आपको और भी चीज़ें जानने को मिलेगी सातवाहन के बारे में, ठीक है। तो हम फिलहाल यहाँ पर पढ़ रहे हैं किसकी, नॉर्थ इंडिया के। तो यहाँ पर हम कानव पढ़ चुके हैं और सेंट्रल इंडिया में कानव हुआ करते थे। सेंट्रल और ईस्ट इंडिया के आसपास का जो रीजन है यहाँ पर कानव हुआ करते थे। और उसके बाद फिर आपको देखने को मिलेगा कौन आए, सातवाहन, ठीक है। चलिए, और यहाँ पर इसी समय आपको देखने को मिलेगा यही जो पीरियड थे जिसकी हम बात कर रहे थे, ठीक है दोस्तों, 200 बीसी से 200 बीसी से 300 एडी का जो इस समय है इसमें और क्या हुआ। इसके अलावा जो इंटरनल पॉलिटिकल, ये तो चल रही थी अंदर आंतरिक इंटरनल पॉलिटिकल गतिविधि ये चल रही थी दोस्तों, लेकिन हम यहाँ पर देखते हैं कि इसी दौरान एक्सटर्नल बाहर से भी कुछ गतिविधियां हुई और वो कौन सी थी, वो थी इन्वेजन्स, जो इंडिया अब देखने वाला था, ठीक है दोस्तों। इन्वेजन्स हुए और देखेंगे <coughs> कई सारे इन्वेजन्स हुए, जैसे सेंट्रल एशिया के थ्रू इन्वेजन हुए, ठीक है। ईरानियन ट्राइब्स आई, ठीक है, ईरानियन ट्राइब्स आई, ईरानियन ट्राइब्स आई। और यहाँ पर देखेंगे ग्रीक्स लोगों का भी इन्वेजन हुआ, जैसे इंडो ग्रीक का हुआ, स्काइथियंस का हुआ जिनको हम शाकाज कहते हैं, उसके अलावा पार्थियंस जिनको पहलवाज, शाका पहलवाज भी कहा जाता है, इनका हुआ। और भी जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट साम्राज्य हम पूरे इस कालखंड में, ठीक है दोस्तों, इस पूरे टाइम पीरियड में, इस पूरे टाइम पीरियड में जो सबसे इंपॉर्टेंट जो एक साम्राज्य हम पढ़ेंगे वो है कुषाण साम्राज्य, ठीक है दोस्तों, वो है कुषाण साम्राज्य। तो इन सभी साम्राज्यों के बीच जब हम एक इंपॉर्टेंट साम्राज्य पढ़ेंगे दोस्तों, उसका नाम क्या है, उसका नाम है कुषाण साम्राज्य, ठीक है। तो कुषाण साम्राज्य हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं अगला जो हमारा लेक्चर होगा दोस्तों, अगला लेक्चर होगा वो होगा इंडो ग्रीक्स पर, क्योंकि सबसे पहले इंडो ग्रीक्स ने इन्वेजन किया था। तो अब जिन जिन शासकों ने बाहर से आकर इन्वेजन किया उनको पढ़ेंगे। जैसे सबसे पहले पढ़ेंगे इंडो ग्रीक्स को, फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे स्काइथियंस को, पार्थियंस को, और फिर लास्ट में इनके बाद हम पढ़ेंगे कुषाण को, ठीक है, कुषाणों को इसके बाद हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो अगली जो क्लास होगी वो होगी, होगी हमारी इंडो ग्रीक्स के ऊपर। चलिए, तो यहाँ पर बताएंगे क्वेश्चन, इस प्रश्न का जवाब देंगे, बहुत ही बहुत ही सिंपल है और अभी तो हंड्रेड परसेंट ही जवाब आएगा, क्योंकि देखते हैं किन लोगों ने सेशन को बिल्कुल ठीक से फॉलो किया है। <coughs> प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से किस पुस्तक में शुंग वंश के संस्थापक के पुत्र की प्रेम की कहानी है? ठीक है दोस्तों, जो पुष्यमित्र शुंग थे उनके बेटे अग्निमित्र की कहानी आपको किस में मिलेगी? तो सही जवाब है सी, मालविका अग्निमित्रम, ठीक है, ठीक है। तो यानी कि हम सेशन से पहले पांच क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ठीक है, क्विज की फॉर्म में, जो कि आपकी मेमोरी को चेक करती है।
ये सही इन्फॉर्मेशन याद है या नहीं, और लास्ट में हम एक एमसीक्यू करते हैं। तो कुल मिला के आप देखेंगे छः क्वेश्चन हम डेली कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। छः हिस्ट्री के हम क्वेश्चंस, लगभग छः क्वेश्चन हम डेली कर रहे हैं, ठीक है, छः क्वेश्चन हम डेली कर रहे हैं। तो अगर आप तीस दिन ये प्रैक्टिस करते हैं तो आपके एक सौ अस्सी क्वेश्चन तो यूं ही हो जाएंगे, ठीक है, एक सौ अस्सी क्वेश्चन यूं ही हो जाएंगे। और अगर आप मान लीजिए इसमें से हम माइनस भी कर दें छुट्टी वाले दिन, तो डेढ़ सौ क्वेश्चन तो आपके कहीं भी नहीं गए जो आपने एक महीने में हिस्ट्री के प्रैक्टिस कर लिए, ठीक है दोस्तों। हिस्ट्री के इतने क्वेश्चंस हम क्लास के साथ साथ बातों बातों में और एक मज़ा लेते हुए गेम की फॉर्म में कर लेते हैं। और बाकी आप जानते हैं कि पी वाई क्यूज़ तो हम करते ही हैं। कब? संडे को हम पी वाई क्यूज़ करते हैं आठ बजे। तो किसी भी लोगों को, किसी भी स्टूडेंट को मिस नहीं करना है संडे का हमारा पी वाई क्यू का सेशन। और एन सी ई आर टी के सेशन भी जल्दी शुरू होने वाले हैं एम सी क्यू की फॉर्म में, ठीक है, एम सी क्यू की फॉर्म में एन सी ई आर टी को शुरू करेंगे और सिक्स्थ क्लास से सिक्स्थ टू ट्वेल्थ चलते जाएंगे। सिक्स्थ से शुरू करेंगे, इलेवेंथ ट्वेल्थ की एनसीईआरटी तो हम लेक्चर्स में भी कवर कर लेते हैं, लेकिन जो सिक्स्थ से बच जाती है, छठी से छठी से दसवीं तक की जो किताब बच जाती है उसको यहाँ पर आप एमसीक्यू की फॉर्म के अंदर हम आराम से करते जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो अपना ख्याल रखेंगे दोस्तों, सेशन को शेयर करेंगे और किसी का कोई भी डाउट होगा तो मुझे बताएंगे यहाँ पर पर्सनली, ठीक है। अगर किसी का कोई भी डाउट होगा तो मुझे मैसेज कर सकता है, और मैं अगर आपको सेम डे रिप्लाई ना कर पाऊँ तो इसका मतलब ये नहीं कि रिप्लाई नहीं आएगा, रिप्लाई आपको आएगा। आप बस मुझे फॉलो करिए और आप मेल भी मुझे कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो किसी का कोई भी डाउट हो तो मुझे बताइए। और उसके अलावा क्लासेस हमारी ऐसे ही चलती रहेंगी। जिन लोगों को भी मज़ा आ रहा है सेशन को ज़रूर शेयर करेंगे और अगले सेशन में जुड़ेंगे। और हिस्ट्री डिटेल में पढ़ रहे हैं दोस्तों, आप देखेंगे डिटेल में इतनी हिस्ट्री आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगी, ख़ासतौर पर एंशिएंट की जहाँ बात है। मिडिवल हिस्ट्री भी हम इसी तरह से डिटेल में पढ़ेंगे। एक बार अगर ये प्लेलिस्ट कंप्लीट हो जाएगी एंशिएंट और मिडिवल की, तो आप देखेंगे कि इतनी डिटेल में आपको शायद ही कहीं पर लेक्चर्स जो है हिस्ट्री के इतनी डिटेल में मिलेंगे। उसके बाद मॉडर्न हिस्ट्री पर चलेंगे और मॉडर्न हिस्ट्री भी बहुत डिटेल में हम कवर करेंगे। जो भी किताब में है एक भी चीज़, कोई भी चीज़ नहीं छूटेगी, लेक्चर में कुछ भी स्किप नहीं करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। सेशन अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, ठीक है दोस्तों। धन्यवाद।